आसामलेकूम कैसे हैं जी सब अभी थोड़ी दे पहले पारिश हुई थी और देखें कितना ही खुपसूरत मनजर है ये जो है ना ये रेंबो बनी हुई है बहुत ही खुपसूरत मनजर था और बहुत ही खुपसूरत कलर से अगर आपने भी कभी रेंबो देखी हो तो जरूर बताईएगा मुझे और ये एक पार्सल है। इसका मुझे बहुत ही दिनों से इनतजाद था। मैंने ओनलाइन कुछ कपरों का ओर्डर किया हुआ था। फेमने में इक शादी आ रही है और उसके लिए जो है», ये मैंने ओनलाइन अन्स्ट्रिच कपरे ही, ये उनका ओर्डर किया था, और काफी दिनों से इंतिजाद था क्योंकि जाहिर है ये पारसर मुझे मिलता तो उसके बाद ही मैंने इसको टेलर को देंके इसको स्टिच भी करवाना है तो देखते हैं कि कैसा है और फिर इसके बाद मैं इसको टेलर को दूँगी तो फिर जब ये सिल्के आएगा ना फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कैसे कपड़े सिल्के आए हैं अभी तो जो है ये खोलते हुए भी मुझे डल लग रहा है कि कहीं साथ कपड़े भी ना कट जाएं क्योंकि इसकी पैकिंग कुछ इस तरह की हुई थी कि मुझे बड़ी एक्तियास से इसको खोलना पड़ा है और ये धेरो धेर जो सब्सियां आपको नजर आ रही हैं ये अभी कुछ दिर पहले ही मैं लेकर आई हूँ और सब्सियां जो हैं वो ये तक्रीबबन एक हफ़ते की जो है वो मैंने ले ली थी प्याज है और टमाटर अद्रक या आलू है और धन्या सबस में चाहिए तो ऐसी चीज़े हैं जो रोजी हर खाने में ही इस्तमाल हो रही होती है और इसके साथ ये मैंने टीने ले ले लिए थे गोबी थी और कडेले थे टमाटर, अद्रक जो है इसका पेथ्ट मैं कुछ का बनाके रख लेती हूँ कुछ वैसे भी रख लेती हूँ प्रिज में क्यूंकि कुछ खाने ऐसे होते हैं जिसमें जो है पेस्ट नहीं इस्तमाल होता वैसे ही हमें इस्तमाल करना पड़ता है और धनिया और सबस मिर्चे जहां उनको भी इस तरह से में किसी कंटेनर में टिशू रखके और फिर उनको साफ करके तो उसमें रख देती हूं इस तरह ये काफी दिनों तक मेरा चलता है और ये कि कि अधिया ओजिए भी इस्तमाल करके और चलता अधियर करें कि और और अधियर क्यामी तक हाफ्येशेंयोद्य के समाल कर सकते हैं जो के बड़ी जल्डी ख़राब हो जाती है तो इस तरह तरए तरीके से ना वो फ्रिज में रखा करें इस तरीके से स्टोर कर लिए करें बड़ी असानी हो जाती है क्योंकि कभी ऐसा भी होता है कि हमें cooking होती है और फिक घर पर चीज मजूद नहीं होती है मैंने इसी तरह रावा था और साथ ही गाजरे जो है जब इन सब्स के इसन का सीजन एंड हो रहा था मतर का भी और जक को है शुल है यह मैंडूर नहीं देखी तो यह जब इक वह से चैनल पर मजूस्ट है तो आज यह ब鉤s बाने का amounts lat नवी अंदेदाँ यहां मैंने आलू जहें बो गाका लिए ते और यह मतर हैं जिनको मैं पहले बाइल कर लोगी और सकतिका आईल में और यह देखें यह गाजें जो हैं यह वही गाजें जिसको मैंने फ्रीज किया था और यह कितनी फ्रेश लग रही हैं इनका कलर जो है यह बिलकुल खराब नहीं हुआ आप इस तरीके से जो है ना वह सब्जियों को फ्रीज कर सकते हैं और यहां लेसन और अधर का पेस्ट मैंने डाल दिया था जीरा डाल दिया था और कुटी हुई सोख मेचे डाली है अचा सब्जी बनाते हुए बनाते हुए यह मिक्स सब्जी बनाते हुए जो है ना मैं दूसी सोख मेची इस्तमाल नी करूंगी पिसी वीज यही वाली कुटी हुई सोख मेची मैं इस और पैस जो है वो चौप करके मैंने डाला था उसको ज़िए नरम किया था उसको बहुत जादा मैंने प्राई नहीं किया था और यह जी आलु इसमें मैंने शामिल कर दिया है और अलु जो हैं इनको। भी हम पानी भी डाल देगे ताकि यह थोड़े से गल जाय, और साथ ही इ आटा गूनने के लिए मैं ये वाली मशीन इस्तमाल करती हूँ तो इससे मुझे बड़ी असानी हो जाती है टाइम भी बच जाता है आप एक तरफ खाना त्यार करें और दूसी तरफ आटा भी फोरण से त्यार हो जाता है इसमें ज्यादा से ज्यादा ती चार से पांच मिनट मुझे लगते हैं और ये देखें इसके बाउल में मैंने आटा डाल दिया और कुछ भी नहीं करना सिर्फ इसमें हमने पानी डाल देना है और मिशीन जो है उसको चला देना है तो ये जी हमारे आलो और जो आटमाटर जो थे वो भी भून चुके हैं और अब हम इसमें जो है वो मतर डालेंगे मतर जो है ये मैंने पहली जो है वो पानी से निकाल लिये थे यानि उबलते वे पानी में डाला था और फिर इनको निकाल लिया था और गाजें जो हैं ये फ्रीज की हुई गाजें थी इनको भी एक दफ़ा मैंने पानी से निकाल लिया है और दूसी दफ देखें ये आटा जो है ये भी हमारा तकरीबं गुन गया है और इसे गुनने के लिए जो है न वो चार से पांच मिनट ही लगते हैं और यहां सबजी भी हमाई त्यार हो गए थी इसमें मैंने ये सूखी मेथी जो है वो डाल दी थी और इसके बाद इसे मैंने कुछ मिनट के लिए दम पे रख दिया था और सूखी मेथी जब आप किसी सालन में डालते हैं न तो बहुत ही मज़दा और खुश्बू आती है और आटा त्यार हो गया था तो ये इसका जो कंटेनर है बाउल गए रहा वो भी थोके मैंने रख दिया था और जनाब सब्जी भी हमाई त्यार है उसमें कटा हुआ धनिया और सबस मिर्च में डाल दी थी और बहुत ही मज़दा खुश्बू आ रही थी इसकी और आप भी इस तरीके से बनाईएगा इंशाला बहुत ही मज़ेगी बनेगी और चलिए जी यहां साथ ही सुखी रोटिया भी मैंने बना ली है अब भू के लिए जाहरा सुखी रोटिया और सबसी ही उनको देना होती है यह उनकी मैडिसन है तो चलिए जी चलती हूँ फि हुआ हुआ